अगर आप एक डॉग लवर है तो सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को और हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन दबाना ना भूले हेलो दोस्तो दे अल्टिमेट चैनल में आपका स्वागत है हमारे आज के इस एपिसोड में हम आपको रॉट्वाइलर के बारे में दस ऐसे फैक्ट्स बताएंगे जो शायद पहले आपने कभी नहीं सुने होंगे दोस्तो रॉट्वाइलर मीडियम टू लार्ज साइस की डॉग ब्रीड है ये इंडिया में वन अफ दो मोस्ट पॉपुलर डॉग ब्रीड में से एक है और इनके पॉपुलर होने के बहुत से अलग-अलग रीजन्स भी है लेकिन इतना मशूर होने के बावजूद भी रॉ ज़्यादातर लोगों को बिल्कुल नहीं पता रॉमन्स लोग जब जर्मनी में बसने आये तब वो रॉट्वाइलर का यूज करते थे वो रॉट्वाइलर को गाए और भेट जैसे जानवरों को चराने के लिए और फार्मर और बुचर्स के मीट और समान से भरे हुए इसे टाउन रॉट्वाइल के उपर रखा गया है जब रॉमन्स लोग जर्मनी में बसे थे तब वो रॉट्वाइल नाम के एक टाउन में अपने सारे रॉट्वाइले डॉक को रखके काम के लिए निकल जाया करते थे और कुछ टाइम बाद इस टाउन का नाम उन डॉक्स के साक लिया जाने लगा और तब से इनका नाम रॉट्वाइलर पढ़ गया एक टाइम था जब रॉट्वाइलर की ब्रीड एकस्टिंक्ट होने के गगार पर आगी थी यानि उनकी ब्रीड जस्ट खत्म होने वाली थी क्योंकि रॉट्वाइलर को समान से भरे हुए काट पिछने के लिए यूज किया जाता था लेकिन फिर जब उसके बाद रेलवे जा गए तो लोगों का काम असान हो गया और रॉट्वाइलर की डिमांड खत्म हो गई लेकिन कुछ टाइम बाद रॉट्वाइलर को पुलिस में जगा मिल गई और उन्हें वो काम सूट कर गया उ और इने एक्सिलेंट ओबीडियंस डॉग भी बोला जाने लगा मिड नाइटी नाइटी ज में रॉट्वाइलर की पॉपुलाइटी एकदम पीक पर थी उस टाइम अमेरिकन कैनल कलब ने एक लाग से भी जादा रॉट्वाइलर रेजिस्टर किये थे इसी से आप लगा सकते हैं कि उस टाइम रॉट्वाइलर की ब्रीड कितनी पॉपुलर थी रॉट्वाइलर की इतनी पॉपुलाइटी देखके ब्रीडर्स में भी लालच आ गया और वो रॉट्वाइलर की डॉग ब्रीड को दूसरी डॉग्स के साथ भी मिक्स करने लगे पूब चुक रोका qே कूझे होग शॅभ गलुक बोछती बोलना बिलकुल गलत होगा क्योंकि रोक्वाइलर की एग्रेसिवनेस हूं रॉट्वाइलर को अच्छे से सोशलाइज करेंगे और उसे अच्छे से ट्रेनिंग देगे तो वो एग्रेसिव डॉक्स कभी नहीं बनेंगे तो अगर आपके पास Rottweiler है तो प्लीज उसे आस पास के environment के साथ अच्छे से socialize करिए उसे दूसरे लोगों से मिलवाईए, डॉक से मिलवाईए, अलग-अलग parks में घुमाने लेकर जाईए, अलग-अलग जगा दिखाईए Rottweiler जब छोटे होते हैं, तभी उन्हें इन सब के साथ socialize करना अच्छा होता है Rottweiler बहुत सी countries में ban भी है, जैसे Spain, Italy, Romania, Israel, Portugal और France इन countries में लोग Rottweiler को अपने साथ घर में as a pet नहीं रख सकते Rottweiler का bite force 328 pounds तक होता है अगर ये किसी को एक बार पकड़ ले, तो समझ लीजे उसका छूट पाना लगभग नामूम्किन है Most Intelligent Dog Breed की ranking में Rottweiler number 10 पर है इसी वज़े से इन्हें बहुती easily और बहुत से अलग-अलग कामों के लिए train किया जा सकता है Rottweiler बस एकी coat color में पाया जाता है, वो है black इनके eyes के उपर जो दो dots होते हैं और chest के पास और पैरों के पास और jaws के नीचे का shade, tan color का या फिर mohogany color का हो सकता है तो दोस्तों ये था आज कमर एपिसोड Rottweiler के 10 facts के बारे में और popular dog breed के बारे में जानने के लिए subscribe करे हमारे channel को, like करे, share करे और comment करे इस video पे, thank you